अगर हम कंसिस्टेंसी चेक करें सेकेंड लॉ और First Law की, मतलब First Law of Motion और Second Law of Motion की अगर हम कंसिस्टेंसी, मतलब इनकी वैधता भाई कितना सही है, अगर हम कंसिस्टेंसी इसकी चेक करें तो वो भी हम कर सकते हैं कि Newton's First Law of Motion क्या कहता है कि if an object is at rest और in uniform motion it will remain at rest और in uniform motion unless and until an external force acts on it. यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहेगा, मोशन में है तो मोशन में रहेगा, कब तक? जब तक कि कोई एक्सटर्नल फोर्स उस पर ना एक्ट हो, ठीक है ना। तो अगर एक्सटर्नल फोर्स अगर हम जीरो मान लेते हैं, ठीक है ना, कोई भी फोर्स उसके ऊपर एक्ट नहीं हो रहा है, तो उस केस में if F equal to zero, अगर एफ जीरो ले लिया तो एम ए, एम ए किसके बराबर हो जाएगा? जीरो के बराबर हो जाएगा। अब ये दोनों का प्रोडक्ट जीरो के बराबर है, तो इन दोनों में से क्या जीरो हो सकता है? क्योंकि जीरो के साथ कुछ भी मल्टीप्लाई करोगे जीरो आएगा, तो क्या जीरो हो सकता है? मास जीरो हो सकता है? नहीं भाई, आप जो भी ऑब्जेक्ट लोगे उसका कुछ ना कुछ तो मास होगा, तो mass can never be zero. That means here acceleration is zero, acceleration आपकी जीरो है। तो एक्सेलरेशन जीरो है, इसका मतलब क्या है? एक्सेलरेशन होती क्या है? Rate of change of velocity, यानी कि वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं आ रहा ना, यानी कि वेलोसिटी कैसी है आपकी? कांस्टेंट है। और वेलोसिटी जब कांस्टेंट होती है इसका मतलब ऑब्जेक्ट कैसा है आपका? यूनिफॉर्म मोशन में है। यानी कि इससे क्या समझे आप कि जब ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म मोशन में होगा तो इसका मतलब उसके ऊपर फोर्स क्या लगा? जीरो, ठीक है ना। जब ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म मोशन में होगा तो फोर्स क्या लगेगा? जीरो लगेगा। तो इसको हमने उल्टा करके भी इसको प्रूफ किया है कि जब फोर्स जीरो लग रहा है तो इसका मतलब ऑब्जेक्ट कैसा है? यूनिफॉर्म मोशन में है, एक ही मोशन में चल रहा है वो, ठीक है ना। Thus both first and second law says same thing about uniform motion. तो दोनों लॉ जो है यूनिफॉर्म मोशन के बारे में एक ही बात बोलते हैं, इसका मतलब दोनों के दोनों क्या है? कंसिस्टेंट है, where net external force is zero. अब फोर्स को हम वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखेंगे? फोर्स को वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखोगे? तो फोर्स हमें पता है वे-, वेक्टर क्वांटिटी है। Since force is a vector quantity it can be expressed in its components. तो आप फोर्स को कंपोनेंट फॉर्म में लिख सकते हो along X Y and Z coordinates के हिसाब से। कैसे लिखोगे? F can be written as F X I cap plus F Y J cap plus F Z K cap. इस तरीके से हम लिख सकते हैं। मतलब फोर्स को मैंने वेक्टर कंपोनेंट में लिख दिया, ठीक है ना। तो F X F Y F Z क्या है? कंपोनेंट्स हैं फोर्स के along X axis, Y axis and Z axis, ठीक है ना।
तो फोर्स एज ए होल ये तो क्या है आपका वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन F X, F Y, F Z ये इंडिविजुअली क्या है, स्केलर हैं, ठीक है ना। क्योंकि एफ एक्स क्या है, एफ एक्स वो फोर्स है जो कि एक्स के अलोंग लग रहा है, एफ वाई वो फोर्स है जो कि वाई के अलोंग लग रहा है, and F Z is the force that is acting along Z axis. तो in, in all the three scenario the force is acting on a particular direction. तो जब फोर्स पर्टिकुलर डायरेक्शन में जब लगता है तो उसको हम कैसे मान लेते हैं, स्केलर मान लेते हैं, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पे जो फोर्स है वो सिर्फ एक्स के डायरेक्शन में, मतलब एक ही डायरेक्शन में लग रहा है, एक ही डायरेक्शन में, एक ही डायरेक्शन में, तो एक ही डायरेक्शन में जो फोर्स लगता है तो उसको हम कैसे मानते हैं, स्केलर। तो एफ एक्स भी आपका स्केलर है, एफ वाई भी आपका स्केलर है, एफ जेड भी आपका क्या है, स्केलर है, लेकिन together as a whole they are considered as vector. तो vector law which holds true for each of the component of the forces. कैसे कि F equals to D P upon D T, मतलब rate of change of momentum, तो एफ एक्स क्या हो जाएगा, मोमेंटम अलोंग एक्स एक्सिस, तो rate of change of momentum along X axis. F Y क्या हो जाएगा, rate of change of momentum along Y axis, और एफ जेड क्या हो जाएगा, rate of change of momentum along Z axis. तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं। नेक्स्ट वी हैव इम्पल्स। तो इम्पल्स क्या होता है, तो इम्पल्स, इम्पल्स मतलब the force acting for a very short duration of time, मतलब एक ऐसा फोर्स जो कि बहुत थोड़े टाइम के लिए लगता है, ठीक है ना, एकदम से सडन फोर्स जो लगता है, मतलब ज़्यादा लगेगा और लेकिन थोड़े टाइम के लिए लगेगा। तो it is defined as the force multiplied by time T, ठीक है ना, मतलब एक ऐसा फोर्स जो कि थोड़े से टाइम के लिए लगे। तो मैथमेटिकली इसको हम कैसे लिखते हैं, इम्पल्स को F equals to delta T. यहाँ चेंज इन टाइम, जो टाइम में चेंज हो रहा है बहुत छोटा है, माइन्यूट टाइम है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी टेनिस की बॉल है, ठीक है ना, या फिर वो जब रैकेट के साथ, टेनिस के रैकेट के साथ वो बॉल जब स्ट्राइक करती है तो वो जो कांटेक्ट बनाती है, ठीक है ना, वो कितने टाइम के लिए रहता है। तो the racket gives an impulse to the ball when came in contact during a very short time. तो जो वो रैकेट जब बॉल के साथ कांटेक्ट बनाती है तो वो टाइम कितना होता है, बहुत छोटा टाइम होता है, ठीक है ना, बहुत ही छोटा टाइम होता है, और वो टाइम, ठीक है ना, और उस छोटे से टाइम के दौरान वो मैक्सिमम फोर्स उसके ऊपर लगाती है। तो इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, इम्पल्स, ठीक है ना। तो इम्पल्स को मैथमेटिकली हम कैसे लिखते हैं, F into change in time, ठीक है। और एफ हमें पता है, एफ क्या होता है, rate of change of momentum, that is delta P upon delta T. तो डेल्टा पी को हम लिख सकते हैं एफ डेल्टा टी, तो F delta T is equal to delta P. और एफ डेल्टा टी क्या होता है, इम्पल्स होता है। तो एफ डेल्टा टी किसके मैंने लिख दिया इम्पल्स, तो इम्पल्स किसके बराबर हो गया, डेल्टा पी के बराबर। और डेल्टा पी क्या है, चेंज इन मोमेंटम, यानी कि आप कह सकते हो कि change in momentum is considered as impulse.
ठीक है ना? जो चेंज इन मोमेंटम है वो इम्पल्स होता है, आप बोल सकते हो ऐसे, ठीक है ना? तो Impulsive Force क्या होगा? A large force acting for a short time to produce a finite change in momentum, मतलब एक बहुत ज़्यादा फोर्स और जो कि बहुत थोड़े समय के लिए लगता है, और उस वजह से होता क्या है कि मोमेंटम के अंदर चेंज, चेंज जो आता है, ठीक है ना, मोमेंटम के अंदर चेंज आता है उस वजह से, यानी कि delta P. When a ball hits a wall and bounce back, the force on the ball by wall acts for a short time when two are in contact. Yet force is large enough to reverse the momentum of the ball. तो कहने का मतलब जब आप जोर से किसी बॉल को दीवार के ऊपर स्ट्राइक करते हो तो वो बॉल जब दीवार के कांटेक्ट में आती है तो वो बहुत थोड़े टाइम के लिए आती है, और उससे होता क्या है कि वो बॉल जो है बाउंस बैक करती है, यानी कि बॉल की डायरेक्शन चेंज हो गई, यानी कि मोमेंटम की डायरेक्शन भी क्या हो गई, रिवर्स हो गई वहाँ पे। तो बहुत थोड़े समय के लिए कांटेक्ट में आया, लेकिन उस वजह से एक मैक्सिमम फोर्स उसने अप्लाई किया उसके ऊपर। तो यही है Impulsive Force.